Hello friends, how are you guys? I hope guys you all are good. आज की जो हमारी क्लास है वो है हमारे इंग्लिश लिटरेचर की, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा नॉन हमारा वर्क लेके आई हूँ, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ हम डिस्कस करेंगे, सबसे पहले राइटर को डिस्कस करेंगे, उन्हीं के साथ ही उनका जो मे-, मेन जो फेमस वर्क रहता है जो हमारी इंग्लिश हिस्ट्री में या इंग्लिश लिटरेचर में, उसको हम डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट जो भी जितने क्वेश्चंस बनते हैं, साथ ही इसकी जो समरी है Ralph Roister Doyster की, इसकी जो समरी है उसको भी हम क्या करेंगे, उसको भी हम डिस्कस करेंगे आज की क्लास में। तो गाइज देखते हैं, सबसे पहले थोड़ा सा जान लेते हैं जो Nicholas Udall है उनकी जो हिस्ट्री है, लाइफ हिस्ट्री रही है, उनको हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो इनका बर्थ हुआ था वो कब हुआ था। तो Nicholas Udall का बर्थ हुआ था 1504 में। इनका बर्थ हुआ था, कहाँ पे हुआ था? हम, हैम्पशायर में इनका बर्थ हुआ था, लंदन में। बेसिकली ये क्या है, एक हमारे इंग्लिश राइटर रहे हैं हमारे इंग्लिश लिटरेचर के। फिर हम देखते हैं गाइज इनकी जो डेथ हुई थी वो कब हुई थी, तो इनकी डेथ हुई थी 1556 में इनकी डेथ हुई थी। हम इस प्रकार हम देखते हैं कि जो हमारे Nicholas Udall हैं वो अर्ली जो हमारे एलिजाबेथन पीरियड के जो राइटर रहे हैं उनमें से एक थे, जिन्होंने हमारे लिटरेचर को पंख दिए। जो हमारा लिटरेचर था उसका सबसे ज़्यादा जो विकास हुआ था रेनेसा में हुआ था, जो रेनेसा टाइम पीरियड आता है उसमें हमारे लिटरेचर का विकास हुआ था। और परी हम कह सकते हैं कि एलिजाबेथन वर्क इन्होंने दिए, जो कि काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं, काफ़ी ज़्यादा अहम रोल प्ले करते हैं हमारे जो एलिजाबेथन जो लिटरेचर है, जिसको हम गोल्डन पीरियड ऑफ ड्रामा बोलते हैं। तो गाइज इनका काफ़ी ज़्यादा बड़ा रोल रहा है, क्योंकि यहीं से हमारी यही जो Ralph Roister Doyster है इसी को क्या जाना जाता है, फर्स्ट कॉमेडी माना जाता है our English literature की। ठीक है गाइज, तो अब हम देखते हैं कि Nicholas Udall थे वो क्या थे, स्कूल मास्टर थे गाइज, स्कूल मास्टर थे। और इन्होंने जो हमारे Ralph Roister Royster है इसको टू टाइम्स, टू टाइम्स कहाँ परफॉर्म किया, स्कूल में ही परफॉर्म करवाया। जो चिल्ड्रन थे, जो बच्चे थे, जो स्कूल के जो स्टूडेंट थे, उन्होंने दो टाइम्स इसको स्कूल में ही परफॉर्म किया था। ये सबसे बेसिकली बात है। कब कब किया था, 1552 में और 1550 शायद 6 में या ठीक है। तो इन दो टाइम्स में इन्होंने क्या किया था, जो हमारा ये परफॉर्म हुआ था ये प्ले। ठीक है गाइज, ये बात आपको याद रखना है। ठीक है गाइज, यहाँ 1550, वैसे हम बात करें तो सिक्स 1566 में भी इसको परफॉर्म किया गया था। लेकिन गाइस सबसे बड़ी जो बात है Ralph Roister Doyster की, ये इनकी डेथ के बाद पब्लिश हुई थी। डेथ से पहले इसको पब्लिश नहीं करवाया गया था, परफॉर्म हो चुकी थी, लेकिन हम बात करें कि पब्लिश कब हुई थी तो ये इनकी डेथ के बाद ही पब्लिश हुई थी। आफ्टर हम बात करें तो 1567 के नियर अबाउट ये पब्लिश्ड हुई थी गाइज। ये बात आपको या-, याद रखना है। और यही क्वेश्चंस हमारे Nicholas Udall से बनते हैं, जो काफ़ी ज़्यादा बड़े हमारे क्या रहे हैं, राइटर रहे हैं। इन्होंने इतना बड़ा वर्क दिया। अब हम बात करेंगे कि Ralph Roister Doyster की समरी क्या है, क्या important करेक्टर्स हैं और क्या important facts और क्वेश्चन बनते हैं Ralph Roister Doyster से, तो उसको हम गाइज डिस्कस करेंगे। तो let's see, मेरे साथ बने रहिए। जितने भी important हमारे जो हमारे वर्क रहे हैं, प्ले वगैरह रहे हैं, उन सबको हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन करके, क्योंकि हमारे एग्जाम आ रहे हैं। जो Dsssb है वो अभी देगा एक दो महीने के अंदर ही, और उसी के साथ आप देख रहे हो कि जो वैकेंसीज हैं वो भी निकाल रहा है, तो हो सकता है टीजीटी में भी वैकेंसीज आ जाएं। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं कि जो समरी है Ralph Roister Doyster की, तो उससे पहले कुछ बात कर लेते हैं कि इसका जो जेनरे है वो क्या रहा है। तो ये बेसिकली क्या है, हमारी कॉमेडी है, राइमिंग कैपलेट में ये पब्लिश्ड हुई है। इसको गाइज हम माने तो ये एक तरह की पोइट्री में भी ये प्ले हो सकता है, जैसे वर्स प्ले हो सकता है, क्योंकि इसमें जो हमारी लाइंस हैं वो किस में है, राइमिंग कैपलेट में है। कैपलेट पोइट्री में होता है, लेकिन वैसे ये क्या है, प्ले है, क्योंकि प्ले वही होता है, ड्रामा वही होता है जिसको हम परफॉर्म करते हैं, पोइट्री को हम परफॉर्म नहीं करते। ठीक है, तो ये क्या है, वर्स प्ले कह सकते हैं इसको, जो कि राइमिंग कैपलेट में यूज हुआ है। ठीक है, इसकी ये बात है। और फाइव एक्ट प्ले है ये हमारा, क्या है, फाइव एक्ट हैं। इसमें कितने एक्ट्स हैं, कई बार पूछ लिया जाता है कि Ralph Roister Doyster है उसमें कितने एक्ट हैं, तो फाइव इसमें एक्ट हैं। अब बात कर लेते हैं कुछ इसके जो important करेक्टर हैं उनकी हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो हमारा करेक्टर है जो सेंट्रल है वो है रिच विडो। रिच विडो है वो इसका सेंट्रल करेक्टर है गाइज। दूसरा जो इसका करेक्टर है वो हमारा Ralph Roister Doyster, ये इसका important करेक्टर है और इसी के नाम से हमारे प्ले का नाम रखा, टाइटल लिया गया है। थर्ड है हमारा गॉन गुड लक। ठीक है, ये भी काफ़ी ज़्यादा important, इसी से हमारी जो स्टोरी है उसमें क्या आता है, ट्विस्ट आता है। फिर उसके बाद अगर हमारा करेक्टर की बात करें तो इसका अगला जो करेक्टर है वो है मैरी ग्रिक, ये फोर्थ करेक्टर रहता है। फिर इसमें गाइज हम देखते हैं कि सर्वेंट्स हैं, जो एक लेडी सर्वेंट है जो रिच विडो की है, किसकी है, रिच विडो की है। और एक और सर्वेंट आता है जो कि Ralph Roister Doyster का। तो मुख्यतः हम देखते हैं पाँच से छह करेक्टर ही हैं जो इस जो हमारी प्ले है उसमें रोल प्ले करते हैं। फिर हम बात करें कि जो हमारी रिच विडो थी, रिच विडो का मतलब आप कहाँ से लोगे, जो अमीर एक विधवा लेडी थी, उसी के आर बार जो हमारी अराउंड है, जो कहानी है, स्टोरी है, वो मूव करती है, प्ले करती है। ठीक है गाइज, फिर हम बात कर ले कि रिच विडो है उसका नाम क्या है, तो उसका नाम है क्रिश्चियन कस्टेंसे। ठीक है, और रिच विडो के नाम से ही पूरी कहानी में इसको शो किया गया है, दिखाया गया है। अब हम बात करते हैं कि इसकी जो स्टोरी है वो क्या है। इन करेक्टर्स को आपको ध्यान में रखना है, कई बार एग्जाम में करेक्टर पूछ लिए जाते हैं, इनके बारे में पूछ लिया जाता है कि जो फर्स्ट कॉमेडी थी वो किस और क्या उसमें टर्म वगैरह यूज की गई थी, कैसे उसकी जो स्टाइल थी वो थी। ठीक है गाइज, अब हम देखते हैं कि जो सबसे पहले जो स्टार्टिंग होती है वो हमारी रिच विडो से ही होती है। रिच विडो जो क्या थी, फ्योन्स, जो प्रेम करती थी, किससे प्रेम करती थी, जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि जो इसका गौने गुड लक है, गावने गुड लक है, गुड लक से ही हम बात करते हैं, गौने गुड लक है, इससे वो प्रेम करती है। और ये इसका क्या है, फियांसे, ये इसका फियांसे है जो कि इससे प्यार करता है। और गुड लक है वो कहाँ गया हुआ है, गौने गुड लक है वो सी वोएज पे गया हुआ है कुछ टाइम के लिए। ये हमें पता नहीं कि एक पर मर्चेंट के नाम से इसको दिखाया गया है कि गावने गुड लक है वो एक मर्चेंट है जो सी वोएज पे गया हुआ है। अब हम बात करते हैं कि जब जो हमारा रोय Ralph Roister Doyster है, Ralph Roister Doyster है, जब वो रिच विडो को देखता है, किसको देखता है, रिच विडो को देखता है, तो इसका नेचर ही ऐसा है इस बंदे का कि ये लड़कियों में पड़ने वाला है, कि हर किसी के संबंध उसके प्रेम में पड़ने वाला बंदा है, अट्रैक्ट होता है ये किसी भी लड़की से। तो जब ये रिच विडो से देख को देखता है तो उसकी तरफ ये अट्रैक्ट होता है। फिर ये क्या करता है, रिच विडो के पास एक लेटर भिजवाता है जो इसका मैरी ग्रिक, मैरी ग्रिक जो इसका सर्वेंट है उसके हाथ ये क्या करता है, लेटर भिजवाता है रिच विडो के पास। लेकिन जब जैसे ही रिच विडो इस लेटर को पढ़ती है तो काफ़ी ज़्यादा फ्यूरियस हो जाती है, गुस्सा करती है और फिर अपनी मेड सर्वेंट से कहती है कि कि जिसने लेटर भेजा है उसका पता लगवाओ। तो मेड मेड लेटर है वो इसको सर्च करने के लिए अपने बंदे भेजती है। फिर हम देखते हैं कि सेकंड टाइम जो हमारा Ralph Roister Doyster है वो फिर से क्या भेजता है, रिंग्स भेजता है, कुछ रिंग भेजता है और कुछ गिफ्ट्स भेजता है। किसके लिए? जो हमारी रिच विडो है इसके लिए भेजता है। लेकिन फिर भी ये मना कर देती है, इसके प्रपोजल को एक्सेप्ट नहीं करती और इसको मना कर देती है। ठीक है गाइज, रिफ्यूज कर देती है। तो हम देखते हैं कि ये इसको कन्विंस करने की, वो करने की कोशिश करता है, लेकिन ये मानती नहीं, क्योंकि ये किसकी प्यार करती है, ये गुड लक से प्यार करती है। अब हम देखते हैं कि कुछ टाइम के बाद गुड लक आता है और गुड लक रिच विडो से मिलता है और ये दोनों क्या हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं। ला, लास्ट में जो हम देखते हैं कि लास्ट में हैप्पी एंडिंग के साथ, सॉन्ग के साथ हमारी जो कॉमेडी है इसकी जो एंडिंग होती है और इसी के साथ जो हमारा प्ले है Ralph Roister Roister वो भी कंप्लीट हुआ। अब हम देखते हैं कि जो हमारी कॉमेडी होती है, कोई भी कॉमेडी हो चाहे उसकी जो हैप्पी एंडिंग ही ये शो करती है कि जो हमारे इसका जेनरे है वो ट्रेजेडी है या कॉमेडी है। तो कॉमेडी की जो एंडिंग होती है वो हैप्पी एंडिंग होती है और सॉन्ग के साथ हमारा जो प्ले है वो क्या हो जाता है, फिनिश हो जाता है गाइज। तो इतनी सी इसकी स्टोरी थी, काफ़ी छोटी सी, नाम बड़ा है क्योंकि पहली बार जो हमारे जो इंग्लिश literature था उसमें इस टर्म को यूज किया गया था, जनने का यूज किया गया था कॉमेडी का, और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी थी। लेकिन हमने मोटा मोटे तौर पर इसको डिस्कशन किया है तो काफ़ी इजी है। इसमें जो बेसिकली बात याद रखने की वो यही है कि first comedy known as first comedy और राइमिंग वर्स, राइमिंग कैपलेट इसमें यूज हुआ है। ठीक है गाइज, इसके करेक्टर्स हैं उनके नाम को आपको याद करना है और इसी के साथ have a good day and best of luck.